मेरे किसी सब्सक्राइबर ने कहा कि प्लीज़ एक वीडियो सुधा चंद्रन के ऊपर बनाओ। तो जिसे नहीं पता है कि सुधा चंद्रन कौन है तो सुनो। 16 साल की उम्र में उनका एक रोड एक्सीडेंट हुआ, जिसमें उनका एक पैर बुरी तरह से डैमेज हो गया था, तो उनका एक पैर काटना पड़ा। लेकिन उनका बचपन से ही सपना था कि वो एक डांसर बने, लेकिन डॉक्टर ने कहा ये डांस क्या ठीक से चल भी नहीं पाए। लेकिन उन्होंने हिम्मत कभी नहीं हारी। उन्होंने एक प्लास्टिक का पैर लगाकर डांस प्रैक्टिस किया और इनका ये डांस इतना फेमस हुआ कि इन्होंने बारह देशों में ये डांस परफॉर्म किया। और 1984 में इन्होंने अपनी पहली मूवी मयूरी के साथ फिल्म डेब्यू किया और ये मूवी इतनी हिट साबित हुई कि 18 लाख के बजट में बनने वाली ये मूवी 80 लाख कमाई। और इस मूवी के लिए इन्हें नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड और एक नंदी अवार्ड भी मिला था। और तब से लेकर आज तक इन्होंने अपनी जिंदगी में पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। तो आपके पास अगर हिम्मत और हौसला हो तो आप कुछ भी कर सकते हो। अगर वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको किसी के बारे में जानना है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।